हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे एक और नई वीडियो में। सुबह का टाइम है, मेरा यहाँ पे पूजा हो गया, देख सकते हो। और यहाँ पे हार्दिक अभी भी सोया ही है, देख सकते हो, उठा नहीं, सुबह हो गई है। अभी उसको उठाऊंगी, इसका सारा कुछ रेडी हो गया है। इसका जैसे बैग, यूनिफॉर्म, सॉक्स हो गया, बेल्ट हो गया, रुमाल, हैंकी, मास्क, सब कुछ रेडी हो गया है हार्दिक का यहाँ पे। और आ, कल परसों मैंने रूम को थोड़ा सा चेंज किया था, वही आप लोग को दिखा रही हूँ। ये एरिया मैंने एकदम से खुला रखा है और बेड तो हमेशा ऐसे ही रहता है क्योंकि हार्दिक खेलता है ना ऐसे में। तो यहाँ पे <clears throat> मेरे ब्रेकफास्ट की भी तैयारी मैं कर रही हूँ, चावल बन रहे हैं यहाँ पे। हाँ, <clears throat> दूध मैंने बॉईल कर लिया है और एक टमाटर रखी हूँ, चावल मैं ही दे दूँगी ताकि वो भी पक जाए। और यहाँ पे हार्दिक का सुसु पॉटी ब्रश सब कुछ हो गया है, बाकी उसका थोड़ा बहुत होमवर्क बचा हुआ था तो मैं बोल रही थी कि वो सब कंप्लीट कर लो। फिर गाइस हार्दिक को <clears throat> school छोड़ के हम विशाल शॉपिंग मॉल में गए थे, उसका वीडियो नहीं बनाया, मैं वीडियो अपनी फ्रेंड के साथ गई थी। हार्दिक का कुछ अंडरवेयर लाना था और मैंने एक पाम शूज़ ले आए गर्मी के ठंडे में पहनने के लिए। मेरे एरिया बहुत ही फट्टे हैं तो ज़रूरत पड़ती है। <laughs> आ, तो वही के लिए हाँ गई थी हार्दिक को स्कूल में छोड़ के। फिर अभी घर आ रही हूँ मेरे फ्रेंड्स के साथ, देख सकते हो। और ये हम हैं अपनी गली में। <clears throat> तो घर आके चाय थोड़े से पी रहे, यहाँ पे ब्रेड है, चना, और यहाँ पे चाय मैं ले रही हूँ, थोड़ा सा पी लूँगी, अच्छा लगेगा। और यहाँ पे हाँ साढ़े बारह बज गए थे, हम जाने के लिए स्कूल के लिए जा रहे थे क्योंकि छुट्टी होगी एक बजे, और धीरे धीरे जाऊँगी, थोड़ा टाइम लगेगा।
জমনি হাই কৈ দিয়া। ঐ হাই
और पास में ही है मेरे और एक फ्रेंड का घर, तो उसको सोचा कि उसको भी हाय हेलो बोल के जाते हैं।
কোনফালে?
तो विंडो में वो खड़ी हुई है, देख सकते हो ये है।
ক'ত গ'লা? অ হাই।
उसने बोला था कि वीडियो यूट्यूब में मत डालना, बट मैंने डाल दिया, क्या करोगी अब तुम।
দিয়ে দিম মই চাবা। কেইটাত আহিলা?
<laughs> हाँ तो आते टाइम बहुत सारे ये भैंस दिख गए हमको, देख सकते हो बहुत ज़्यादा भैंस। तो सोचा कि थोड़ा बहुत वीडियो कर लेते हैं, फिर चलिए एकदम से स्कूल से आके ही मिलूंगी। तो स्कूल से आ गई हूँ गाइस घर में, ये देखिए सब कुछ सब्जी वगैरह हाँ रेडी हो गया। ये है हार्दिक खाने के लिए बैठ गए। और हम खाने में आज कुछ स्पेशल भी है।
तो गाइस
खाना पीना होने के बाद थोड़ा टाइम रेस्ट की, हार्दिक ने भी थोड़ा सा मोबाइल देखा। अभी शाम हो रही है, शाम में अभी पढ़ाने की बारी है, अभी थोड़ा सा होमवर्क वगैरह स्कूल का जो भी था तो उसको मैं अभी करा दे रही हूँ।
ये होमवर्क कर रहा है, उसके बाद चाय पानी का कुछ देखेंगे तो बने रहिएगा।
डेली वीडियो बनाबा নেকি? হুম?
हम्म?
আজি তুমি কি सबसे डेली वीडियो बनावा নেকি?
हाँ तो हार्दिक का जो कुछ भी था डेली होमवर्क और सब कंप्लीट हो गया। उसके बाद तो आ गया था थोड़ा सा टीवी देखने के लिए, टीवी टाइम होता है ये उसका। और ये देखिए पूरा सेट कर दी हूँ बुक्स वगैरह। और अभी मैं इसके लिए बनाऊंगी French Fries. आ, क्या है ना, उसको खांसी सर्दी ये सब है ना, तो ऐसे मैं क्या दूँ स्नैक्स में सोचती रहती हूँ। तो सोचा कि आज घर में उसको French Fries बना के दूँ और साथ में पापड़ वगैरह। तो French Fries के लिए मैंने आलू कट कर लिए थे थोड़े मोटे मोटे करके। French Fries थोड़े मोटे मोटे मुझे अच्छे लगते हैं। अभी लो हीट में पका रही हूँ, एकदम से जब पक जाएगा तो फ्लेम एकदम हाई कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और बे वो मैदा ले रही हूँ पकौड़े बनाने के लिए। तो हार्दिक के हाँ, जो French Fries है बन के रेडी हो गए हैं। मैं सीरियसली बोलती हूँ, मुझे ना अपने खुद के हाथ से बनाए हुए French Fries अच्छे लगते हैं, टेस्टी बनते हैं। तो सारा कुछ आराम से पक गया है। तो हाँ, ये हार्दिक के लिए मैं दे रही हूँ, वो खा लेगा। सर्दी खांसी में यही प्रॉब्लम रहती है कि स्नैक्स में आप मीठा ज़्यादा नहीं दे सकते हो, दूध वगैरह नहीं दे सकते हो ना। तो यहाँ पे मेरे पकौड़े भी अभी तल रहे हैं, ज़्यादा नहीं, पकौड़े तीन चार ऐसे बनाऊंगी, अभी के लिए भी थोड़ा सा रख दूंगी। और साथ में ये पापड़ बनाऊंगी, रिंग पापड़ मुझे पसंद है, मैं खाती हूँ रिंग पापड़, मुझे अच्छा लगता है। तो गाइज वीडियो को और बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी, यही शाम तक ही शायद रखूँगी मैं वीडियो को। उसके बाद आप लोगों को एकदम से सामने से आके बाय बाय बोलूँगी। तो चलिए खा लेते हैं। तो गाइज यही था मेरा आज का छोटू सा ब्लॉग। <laughs> कैसे हो आप लोग बताइएगा, सामने से अभी बात कर रही हूँ। हार्दिक को पढ़ाया, उसके बाद उसका स्नैक्स वगैरह उसको दी। मैंने आज French Fries बनाए थे, पापड़ बनाए थे और बनाए थे मैदे का पकौड़ा, वो भी बहुत ही टेस्टी लगा था। और नेपाली लोगों का जो एक फूड है वो भी खाया था, वो भी बहुत ही अच्छा लगा। मेरी फ्रेंड भी घर आई थी, वो भी आज आप लोगों के साथ शेयर की। आ, तो कैसा लगा वीडियो बताएगा। होप कि आप सभी लोग को मेरा वीडियो आज अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आज के लिए thank you guys, bye bye.